अपनी ही लायू दुरुष्य पातो आहोत पंतप्रदान नरेंद्र मोदी मंचावर दाखल धाले ले आहे तोल ताशा ले जिम्चा गजरा मदे भारताचे पंतप्रदान माननीय श्रियूद नरेंद्र मोदी जी अंसा स्वागत होता है धन्यवार नमस्कार विभन्यकार ये तथा परियोजनाओं के भूमी पूजन शीला न्यास, उद्गाटन, लोकारपन एवं लाग वितरन समारों के लिए उपस्तित सभी का विशेश रूप से मंच पर विराजमान मान्यय प्रधान मंत्री जी का आज के इस खास समारों मैं मैं मानसी तहदिल से स्वागत करती हूँ मराथी परंपरागत फेटा मानवस्त्र, मानचिन्ह तथा फूलों का हार देकर भारत के प्रधान मंत्री मान्यय श्री नरेन्र मोदी जी का स्वागत करेंगे महराश्र के मुख्यमंत्री मान्यय श्री एकनाथ शिन्दे जी तथा महराश्र के उपमुख्यमंत्री मान्यय श्री देवेंद्र फड्नविश्जी मानवस्त्र परंपरागत मराथी पेटा मानवस्त्र शत्रपती शिवाजी महाराजांचा हापुतल एमेमारडी एतरफे हे सनमानचिन्धा ब्रुहन मंबई नगर निगम की ओर से और एक मानचिन्धा करदो पहते हैं साफ्या चाहार ये पुश्प का हार स्मीकार करें ये बिंती है धन्यवाद और अब महाराश्ट्र के उप मुख्यमंत्री मान्यश्री देविन्र पर्णविश्षी से मैं स्वागत संबोधन हेतू अनुरोध करती हूं हिंदवी स्वराज्या चे सरसंस्थापक छत्रबती शिवरायान ना मानाचा मुजरा करतो भारतिय राज्य घटने चे शिल्पकार भारत रतन डॉक्टर बाबा से बामबेड कर यन्ना मानवनना आरपित करतो जे लोक खुर्चे और उबहेत तैने खुर्चे और बसाव अशितरना विननती करतो आज के हमारे इस कारेक्रम में हमारे बीच उपस्तित अखिल विश्व के सबसे लोक प्रिय नेता हम सब के नेता आधरनिया नरेंद्र मोदी जी महाराष्टर के माननिय राज्यपाल जी महाराष्टर के लोक प्रिय जनप्रिय मुख्य मंत्री जो अभी अभी डावोस से एक लाग पच्पन हजार करोड के M.O.U करके आये है ऐसे हमारे एकनाच शिंदे जी मंचपर उपस्तित हमारे सभी केंद्रिय मंत्री गण हमारे महाराष्ट के अध्यक्षजी मुंबई के अध्यक्षजी मंचा सीन सभी महानुभाव और यहाँ विराट संख्या में उपस्तित सभी बहनों और भाईयो मैं सब से पहले आप सब लोगों की और से हमारे आदरनिय प्रधान मंत्री जी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ महाराष्ट और मुंबई चा वतिन आदरनिय मोधी जिन्च या ठिकाड़े में स्वागत करतू प्रधान मंत्री जी आप तो हर जग़ लोगप्रिया है लेकिन मैं दावे के साथ कहता हूँ कि लोगप्रियता की कोई कॉंपिटिशन होगी तो आपकी लोगप्रियता में नंबर वन पर मुंबई होगा ये मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ इतना प्रेम मुंबई करो का आपके उपर है और मुझे याद है 2019 में आपने यहां से ही कहा था कि पाथ साल की डबल इंजिन सरकार ने महाराटर को बदला आए और फिर एक बार डबल इंजिन की सरकार लाइए आपके शब्द पर विश्वास रखके महाराटर की जनता ने डबल इंजिन की सरकार लाई लेकिन कुछ लोगों ने बेईमानी की इसलिए धाई साल जनता के मन की सरकार नहीं बन पाई लेकिन बारा साथ ठाकरे जी के सच्चे अनुयाई एक नाथ शिंदे जिन ने हिम्मत की और आपके आशिरवात से फिर एक बार महाराटर में महाराटर के जन जन के मनमन की सरकार यहाँ पर तयार हुई और फिर एक बार महाराटर विकास की दुर्ष्टी से जोरों से भागने लगा आज कई कारेक्रमों का उद्धाटन भूमी पुजनम करने वाले है लेकिन इसमें सबसे महतोपुर्ण अगर कोई चीज होगी तो प्रधान मंत्री स्वनिधी का कारेक्रम राजनिती कैसी होती है कोविड के समय प्रधान मंत्री जी ने रहेडी पट्री वाले फुटपाद दुकानदार हाट ठेले वाले पान ठेले वाले सभी का विचार करके उनके लिए स्वनिधी की रचना की लेकिन महाराष्टर की सरकार ने ततकालीन मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में एक बैठक हुई और उस बैठक में निरने हुआ कि ये जो गरीबों को पैसे मिलने वाले है इस योजना को स्तगित किया जाता है इसको लागू नहीं किया जाएगा और महाराष्टर के जो गरीब लोग थे फुटपाद दुकानदार थे फेरी वाले थे उनको रोक दिया गया लेकिन वापिस सरकार आने के बाद यहाँ पर हमने हमारे केंद्रिय राज्यमंत्री जी के नेतरुतुमे एक बैठक की और उस बैठक में हमने ये तै कि कि मुंबई में एक लाख रेडी पट्री वालों को फुटपात दुकानदारों को फेरी वालों को हम लोग स्वनिधी का फायदा देंगे और आज मुझे बताते हुए ये बहुत हर्श होता है कि एक लाख का आकड़ा पार करके एक लाख पंद्रा हजार तक हम लोग पहुचे है प्रदान मंत्री जी शायद आप अकेले ऐसे प्रदान मंत्री होगे कि जिनोंने जिन जिन योजनाओ का भूमी पुजन किया उन-उन योजनाओ के उद्गाटन को भी आप ही उपस्तित है आज ये जो मेट्रो का उद्गाटन हो रहा है 35 km, 35 km, मेट्रो 7, मेट्रो 2 है इसका भूमी पुजन भी आप ने किया था और उद्गाटन भी आप कर रहे है ये नया कल्चर इस भारत में और महाराष्टर में आपके कारण आया है मैं इसलिए आपका आभार्व्यक करता हूँ सबसे महत्व की बात आज मुंबई करता STP मुंबई सारका इतका महत्वाचा शहर या शहरा मदे रोज हजारो हजारो ने करोडो करोडो लिटर पाणी ट्रीट न करता कुटली प्रक्रिया न करता संवद्रा शोड़ो तो हा समुद्रा शावा समुद्रा ची घार ही टेचा मले होती 20-25-25 वर्ष मुंबई महाणगर पाली के वर जैन्नी राज्य केल ट्यानी केवर डिपोजिट फिक्स डिपोजिट केले स्वता ची घर भरली पड़ मुंबई करानना त्या ठीकानी शुद्ध पाणी तेडाचा करी प्रहत्न केला नाई पड़ या ठीकानी मी ज्यावेस मुख्यमंट्री होतो त्यावेस महानगार पालिकेला संगितलो ये पाणी असो शोड़ता ये नार नाई तुमाला स्टीपी तैयार करावे लगतील महानगर पाली के नहीं सांगित ले स्टीपी तो हमीं तयार करूँ पड़ स्टीपी कुठलया नांस नहीं तयार कराई चे हेचा माला भाईती नाए मैं आधर निया प्रदान मंतरी मोधी जी की सरकार के पास गया और मैंने निविदन किया कि समुंदर में अगर डिश्चार्ज करना है तो कौन से लेवल का पानी चाहिए इसके डिश्चार्ज नाम तयार करने पड़ेंगे और एक साल के भीतर भीतर मोदी जी की सरकार ने डिश्चार्ज नौम तयार करके मुंबई महानगर पालिका को दिये कि अब देखें ये सारे नौम्स तयार है अब गंदा पानी मत छोड़िये लेकिन साहब उसके बार भी तीन साल तक मुंबई महानगर पालिका ये काम इसलिए नहीं कर पाई करने वाले नहीं थे ऐसा नहीं था करने वाले थे लेकिन इनका उनसे जम नहीं रहा था काई जमत नो तो महीते हैं न हाँ वो जम नहीं रहा था और इसलिए हिस्सेदारी नहीं मिली इसलिए उसको नहीं किया गया लेकिन हमारी सरकार आने के बार हमारे शिंदे जी के नेत्रुतों में हमने उसको गती दी और गती के साथ उसको पूरा करने का काम अभी हो रहा है आज उसका शिला न्यास माननिय मोदी जी के हातों से हो रहा है और ये केवल और केवर मोदी जी आपकी सरकार के कारण संबव हुआ है इसलिए मैं आपका बहुत आभार व्यक्त करता हूँ साथ साथ 6,000 करोड के रास्ते किसी ने प्रखन पूछा कॉंक्रीट के रोड क्यों बनाते हो वो इसलिए बना रहे कि 4 साल पहले जब हमने मुंबई के रास्तों का परिक्षन किया था तो ध्यार में आया कि इन रास्तों में नीचे की लेयर ही गाया पर इस प्रकार का भ्रख्टाचार हर साल वो ही रास्ते हर साल वो ही रास्ते अब हमने ताइक्या नहीं ऐसे रास्ते बनाएंगे 40 साल एक गड़ा भी उस रास्ते पर नहीं पड़ेगा और मुख्यमंत्री जी ने निर्णय लिया उसका भी शिलान्यास आज प्रधान मंत्री जी कर रहे है तिर हॉस्पिटल का शिलान न्यास कर रहे है और प्रधान मंत्री जी मैं आपका आभारवेक करता हूँ मुंबई की पहचान क्या है मुंबई का छत्रपती शिवाजी महाराज हमारा जो स्टेशन है मध्यार रिल्वे का जो स्टेशन है वो मुंबई की पहचान है और मुंबई की इस पहचान को पुनर परिभाशित करने के लिए उसके विकास का आपने कारेकरम हाथ में लिया और एक बहुत ही सुंदर, बहुत ही आइकोनिक इस प्रकार का CST रिल्वे स्टेशन फिर एक बार मोदी जी के नेतरुत में हमको मिल रहा है और उसका भी मुवी पुजन आज हो रहा है मैं उसके लिए भी आपका आभार वेक करता हूँ मैं आपको इतना ही अश्वस्त करना चाहता हूँ मुंबई की जनता आपको सुनना चाहती है आपका आशिरवाद चाहती है आपके आशिरवाद से हमने धारावी का भी टेंडर मंजूर कर लिया है एक लाख लोगों को घरों को पुनरवसित करने का दुनिया का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है और केवल आप में रेलवे की लैंड ही इसलिए ये कारेक्रम हम कर पा रहे है जल्दी ही उसके भी भूमी पुजन के लिए आपको हम बुलाएंगे और प्रधान मंत्री जी उसमें आपका बहुत आशिरवाद हमको लगेगा उसके लिए भी आपको हम निमंत्रित करेंगे मैं इससे ज़्यादा समय नहीं लूँगा मैं फिर एक बार आधरणिया प्रधान मंत्री जी का मुंबई की जनता की और से महाराष्टर की सरकार की और से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और अपने शब्दों को विराम देता हूँ जैहिन जै महाराष्टर धन्यवाद डीसेम सर और अब महाराष्टर के मुख्य मंत्री मानिय श्री एकनाथ शिंदेजी से मैं प्रात्ना करती हूँ कि आज के इस बेहत खुशी तथा एहम आवसर पर वे उपास्तित सभी को संभोधित करें मुंबई मदे विवेद उपक्रमांच भूमी पूजन और लोकारपन करने सटी आज व्यास पिठावर उपस्तित आपल्या भारत देशाचे लोक प्रिया और यसेश्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी साहेब यांचा में आपल्या सगल्यान चावतिने मुंबई नगरी चावतिने मना पासुन स्वागत करतो आणितना मना पासुन धन्यवाद देतो व्यास पिठावर उपस्तित महमहिम राज्यपाल जी राज्याचे लोक प्रिया उपमुख्य मंत्री देवेंद्र फड्नविजी व्यास पिठावर इल्ट सर्व मान्यवर मंत्रिगन उपस्तित सर्व खासदार आमदार आनि नजर पोचतने इत परियंत मोधी साहवान ना बगायला आनि आईकायला आलेले सर्व मुंबैकर बांदव भगीनी आनि पत्रकार मित्रानो महाविकास आगाडी सर्कार चा काडात महाराष्टा चा विकास किती जाला आते आपलेला माईत है आनि अग्दी ठप धालेला कामानना खर्या आर्ताने चालना देने साटी आनि जो काई लोकोपयोगी योजनांचा खर्या आर्ताने श्वास गुदमरला होता त्यातुनिया राज्याची आनि जनतेची मुमवईकरांची सुटका करनेची संदी आमाला मिला लिए ते किवड आदर्निया मोदी साइबान सारक्या धाड़सी नित्या मुले आनि नित्रुक्वा मुले मैं जब भी मोदी जी को देखता हूँ जब भी उनसे मिलता हूँ मेरे मन में एक पवित्र भाव पईदा होता है उनके व्यक्तितों में कुछ खास है जो हमें विश्वास और उर्जा देता है मुंबई करांचा जगन सुसाइए करनेची सुरुवात खर्यारता ने आज जाले लिया है अणि ये त्या दोन अड़ीच वर्षा मदे या मुंबई चा काया पालेट अपलेला पाहला मिलेल खर्यारता ने अच्चा दिवसाची सुरुवात ही सुवर्न अक्षराद नोन करावी असिस्थरेल असे मलक खात्री है अक्तुबर 2015 में आधर निया प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसे मेट्रो का भुमी पुजन किया था जब मुख्य मंत्री देवेंद्र जी थे और आज उनी के हातों से इस सेवा का लोकारपन हो रहा है यह बहुत ही बड़ा दैवी योग है और इसलिए मैं मोदी जी का आधर निया प्रदान मंत्री जी का तैय दिल से स्वागत करता हो उनका अभिनंदन भी करता हो क्योंकि हमारी बिंती को उन्हें मंजूर किया उन्होंने और यहां पदा रहा है इसलिए मैं हम सब लोग उनके आभरी है महारस्त के लोग खुश नसीब है कि जिन हातों से आगाज हुआ था आज उन्हें हातों से अंजाम दिया जा रहा है यह बहुत कम देखने को मिलता है क्योंकि कहीं लोगों की मन्शा, इच्छा, पेक्षा थी कि यह कारिकम मोदी जी के हातों से ना हो लेकिन नियती के सामने किसी का नहीं चलता है और यह आज जो आप लोग देख रहे हो हमारी मन्शा थी, हमारी इच्छा थी, हमारी अपेक्षा थी यह महारास्त की जन्ता की अपेक्षा थी मुंबई वासियों की आपेक्षा थी जो ये मुंबई के लिए जो हम लोग यहाँ पर जो विकास के प्रकलप ला रहे उसका भूमी पुजन और लोकारपन देश के प्रधान मंत्री जी के हाथों से हो और आज यही गेला वर्षी चा डिसेंबर मदे मंजे वर्षाचा समारूपा मदे देशातल्या गेम चेंजर हिंदुर्दै समराड बासाइब ठाकरे समरुद्धी महामार्ग नाकपूर मुंबई चा शुबारंब मोधी साहबांचा शुबस्ति जला आनि आता नव्या वर्षाची सुरुवाद जिया है आपन मुंबई करान साथी मोटे प्रकल्प आनि मेट्रो अपन सुरु करतो आहोद खरे आरतानी एक कारेकम राज्जाचा उपर राजदनी जला आनि अच्छा कारेकम अपने राज्जाचा राजदनी मदे एक अभूत पुर्वा सोड़ा आपन या टिकानी करतो है आनि मनून सम्रुद्धी महामार्गा हा नाकपूर आनि मुंबई ला जोड़ना रा महामार्ग जला महारास्टाची भाग्यरेशा असले लिया या महार्गा मुले सम्रुद्धी या मुंबई मदे दाखावल होती है आनि खर्यारता ने आमचा दोगान चाही सपन होता कि मेट्रो चा रुपाने देखेल है दुसरा सपन आप लिया मुंबई करान चा साकार होता ना आपन पहातो है वंदनिय बाला साहिब ठाकरे आनि पंतप्रदान अधरनिय मोदी जी यांचा जिवालयाचा नात होता अमपलेला मला सांगनेची आवश्यक्ता नाए हिंदुत्वानी हिंदुत्वाचा अभिमान हाया दोगान चाही विचारांचा समान धागा होता आनि विकासाचा राजकारान हाप पाया होता तेज सुत्रधरोन अत्यन एत्या पुड़िचा काई महिनया मदे होईल या मदे रस्त्या आहे रेल्वे आहे सागरी महामारगा है आनि खर्यारताने देशातले एक आदर्शासा वहातुक आनि डड़न वलनत आरा खड़ा आपन या महाराष्टाचा माध्यमातों आपले आला जगा समुर्ध ठेउता है येल त्याचा ही मलागचारता अभिमान है आनि मनून मेट्रो आपन शुरू करतो है लाखो मुंबई कराना त्याचा फाइदा होईल जवर पास साड़े तीन्शे किलोमेटर चा मेट्रो च जाल जे देवेंदर जीन चा काड़ा मदे त्याला चालना मिलाली परन्तु मगे मदले जेकाई अडीत वर्ष गेले त्या अपले सगया नमाईता है तैचा मदे मिजात नाई परन्तु जसा सरकार आपला आला सर्व सामाने लोकान चा मनातल सरकार आला नंतर आपन त्या सर्व प्रकलपान चालना दिली आने तला देकिल युद्ध पात्विवर आपन सुरुकेल आने मुनुन जेवा है 337-315 किलोमेटर चा नेटवर्ट चा जाल कम्पलीट होईल या रस्त्यावर चे 30-40 लाक वाहन ही रस्त्यावरुन निक्तिल या लोकान चा वेलवाचेल प्रदुशन कम्य होईल लोकान चा जिवना मदे अमुलागर बदल होईल ये काम आपले सरकार करता आने मनुन या ठिकानी केवल रस्ते पूल आनी है सगल्या गोष्टी मन जे विकास नाई आसा आपन मंतो आने मनुन विकास आला मानिवी चेहरा पाईजे आज आनकी या मुंबई करांचे आरोग्या मदे चांगला स्विधा मिलाले पाईजे या साथी भास है ठाक्रे आपला दवा खाना देकिला आपन आदर निया प्रधान मंत्री महोदयान चा शुबास ते शुरु करतो ये 20 दवा खाने आज होता है 123 दवा खाने या ठिकानी पुर्च मार्च परेंथ होती एक चांगली आरोग के सुविधा त्या ठिकानी सग्या नम्लेल मगाची देवेंद्र जी नी सांगितल हे स्टीपीच जेकाय तैनी सांगितल कि किती वर्षा पासुन हे प्रलंबित होते परन्तु इच्छा शक्ती पाई जे आणे इच्छा शक्ती दाखवल्या मळे आज जे केले आने एक वर्ष प्रलंबित प्रश्न आपन सोड़ोतो है कॉंक्रीट चे रस्ते देखिली आ ठिकाने आपन पहातो है कि कॉंक्रीट चे रस्ते आता ठिका करता है या आज 400 किलोमेटर कॉंक्रीट चे रस्ते भूमी पुजन आधर निया प्रधान मंत्री करता है पुर्चा मैना मदे आनकी पास्से किलोमेटर चे रस्ते आपन या ठिकानी कॉंक्रीट चे करतु है मजे पुर्चा दो नडीत वर्षा मदे संपूर्ण मुंबई खड्डे मुक्त होईल आणि लोकांचा जीवन सुसाइय होई परन्तो आपन पाईल कि याला देकेल खोडा घलन्याचा काम काई लोका करता है तैना तैंचा काम करू द्या आपन अपले काम करू एवड़च मिया प्रसंगी सांतो आणि दर वर्षी जे खड्ड्याचा प्रवास लोकांचे आणि खड्ड्यान मुले गेलेले बढ़ी आणि दर वर्षी जे खड्ड्या मदे जानारा मुंबई करांचा पैसा वाचवन्याचा काम अमि या कॉंक्रीट चा माध्यमा तुन करतो है करन खर्या अर्ताने आता डामराचा रस्त्या मदे दुरुस्ते चे पैसे वास्तील वीस पंचिस वर्ष परन्तु हे कुनाला सगयाना नकुआए लोकाना हवा है परन्तु कही लोकाना नको है करम 25-30-40 वर्ष यह रस्त्याला खड़ा पड़नार नाई निश्पाप लोकान चे बड़ी जानार नाई लोकान चा खड़्यातला प्रवास मुक्त होई अनि मनून डामरी करना चा नावा खाली काल पांडर करना रहा लोकान ची दुखा न या मले बंदह होती लिए दुख है है बरबर आई ना अनि मनून मी युड़स संगेन कि आम सरकार अधर्णिय मोधी साहिबान चा मारग दर्शना खाली आमी काम करतो है फक्त सा महिना मदे या सरकार में घेत लेले निर्नेजर आपन पाई ले तपेट्रोल डिजल चे धर कमी करने आशेल सोतंत्र दिव्यांग मंत्रा लो आशेल जेश्ट नागरिकान यस्ती मदे मोपत प्रवास आशेल दिवाली मदे शंबर रुपायत फक्त दिवाली चा उत्सव साजरा कराला ते पदार्त शिदा आशेल त्याज बरबर गामिन भागातिल नागरिकान साथी सुविदास तील संपन कुटुम्ब मिशन आशेल चार कोटी मैलांचा अरोग्याची तपासनी आशेल त्याज बरबर शेत कर्याँना 15,000 रुपे प्रोच्चान पर रक्कम अशेल त्याज बरबर याज शेत कर्याँचा नुक्सान अति उर्ष्टि जालो त्याना NDRF चे नाम स्पेक्शा दुपट मदत मोबदला नुक्सान भरपाई देने आचा निरने शेल असे किती तरी निरने आपले सरकार ने घेत ले आणि मनुन मी या ठिकानी आपलेला सगयना आदरनी अ प्रधान मंत्री महोद आना आईकाईचा आणि मनुन मी यवड़ा संतो कि ये सर्वज आपन करतो है त्या मुले सगयन चा पोट दुकी उटलिये मलमल शुरू धालिये पाया खाल्ची वालू सरक लिये छाती धड़की भर लिये जर सा महिन्यात हे सरकार यवड़ा काम करूँ शक्तो तर फुर्चा दोन वर्षा काय होईल आणि मनुन याचा सगयना त्रास होतु है आणि मनुन आपन आपले काम करत रहुया तेना टिका करूँ द्या तिकेला उत्तर आमे कामा ने देवू जवडी टिका कराल तेजा दहा पड़ा में काम करूँ मी यवड़स संतो की मी परवा दावस ला गेलो तो आणि दावस मदे गेला नंतर पाहिला अपले देशाचा बदल आदर निया प्रधान मंतरी महोदया याँचा बदल दावस मदे विवीद देशातले लोक आले होते विवीद राज्यातुन आले होते देश भरातुन जग भरातुन लोक आले होते मला अनेक लोग का भेट ले अनेक प्रदान मंत्री होते अध्यक्ष होते काई मंत्री होते ते फक्त अनि फक्त मोधी सहभांचा बद्दल विचाराईचे मोधी सहभांचा बद्दल विचाराईचे मोधी सहभा एक ता प्रदान मंत्री अधर निया पधान मंत्री जी एक लग्जंबर के प्राइम मिनिस्टर मिले मुझे कहा मैं मोदी जी का भक्त हूँ मेरे साथ उन्होंने फोटो किचोया बोले मोदी जी को एफोटो दिखाई जर्मन के कुछ लोग मिले सौधी के कुछ प्रमुक लोग मिले बोले आप मोदी जी के साथ हो ना मैंने कहा हम उनके लोग हैं और मुझे मुझे कहने को बहुत आनन्द हो रहा है कि मोदी जी का करिश्मा उनके लोक प्रियता की डंका तो अपने देश में तो बजा रहे हैं हम सब लेकिन दुनिया में दावोस में भी उनके नाम की डंका सुनाई पड़ रही है यह हमारा गवरो है वहाँ यह सुनने के बाद एक लाग पचपन हजार करोड के तो M.O.E. हो गए लेकिन इसके पीछे आशिरवाद मोदी साब का था क्योंकि वहाँ पर जो माहूल था वहाँ पर माहूल देखने के बाद इतने खुशी हुई कि हमारे देश के प्रधान मंतरी जी का नाम पूरे दुनिया के प्रमूख लोगों के जबान पे है ये बहुत बड़ा हमारे लिए गवरों है और ये क्यों हुआ क्योंकि जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंशिप भी हमारे भारत देश को मिली ये भी हमारे लिए गवरों है गवरों की बात है और ये क्यों मौका मिला क्योंकि पिछले साथ-अठ सालों में हमारे देश की अर्थ विवस्ता इतनी उचाई पर आपने ले रखी इसलिए तो ये जी ट्वेंटी का अध्यक्षपद हमें मिला और इसलिए मैं आपका अबारी हूँ कि महारास्तों को भी आपने मोका दिया चार शेरों में ये जी ट्wenटी के समेट हो रहा है मुंबई में हो गया पुने में होगा नाकपुर में होगा और संभाजी नगर औरंगाबाद में होगा और इसलिए आप दुनिया भर के लोग मुंबई में आये थे इतने खुश हो गए अब मैं यहाँ पर हमारे कमिशनर चैल जी को भी धन्यवाद दूँगा कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया यह मुंबई को चमका दिया तो लोगों के पेट में दर्द होने लग गया यह क्यों हुआ अरे भई पंद्राभी साल आपको मुखा था आपने नहीं किया हम छे मैने में कर दिया तो अच्छा तो बोलो अच्छे के अच्छे चीज़ को तो यह मुखा हमें मिला कि हमारे राज्य का इन्प्रास्टक्चर, राज्य का ब्रैंडिंग, शोकेसिंग करने का आउसर आपने हमें अधर्निय प्रधान मंत्री जी ने दिया इसलिए मैं उनका बहुत बहुत आबारी हूँ इतना ही मैं कहूंगा यह उड़त में सांगतो कि मुंबई चा विकास कराईच मुंबई चा चेहरा मोरा बदलाईच यह ले 25 वर्षे जह जालना ही यह सरकार तीन चार पाच महिना मदे कामाला सुरुवाद जलिया है लोका न करते बदल जाना हो तो है किती कोनी टिका के लितरी सुदा या मुंबई इतला मुंबई कर सुदनिया है आमी विकासा वरबर पुनर विकासा चे प्रकलप पन फुडएने तो है त्या मदे जे ठामले ले प्रकलपा है मते सेस असेल, डीसेयच चा बिल्दिंग अस्तील अन की काई इमारती अस्तील त्याचा पुनर विकासा चा मार्ग देकिला मी मुंबई करतो है येवड़त में सांगतो कि पुडिल तीन वर्षार मुंबई चा संपुर्ण काया पालट करने चा निर्दार अपले सरकार ने केला केंदर सरकार चा भक्कम पाडबल मोधी सहवान चा रुपा ने अपले सोबता केंदरात अनि राज्यात अपले सरकार आहे ये ना रहा कही दिऊसा मदे महापाली के चा निवड़नुका पन होतील तेवा विकासाच है डबल इंजिन ट्रिपल इंजिन मदे त्याचर रुपांतर होईल ये उड़त मिया प्रसंगी संको और मोधीजी अधरनिया प्रदान मंत्रीजी आपका अशिर्वात हमारे साथ राह है ये अशिर्वात तो मुंबई विकास की रफ्तार गती शक्ती जैसी तेज होगी और अगले दो सालों में मुंबई और महारास्तों को नई पहचान हम दिलाने की कोशिश करेंगे आणि मनुनच आपन सर्वान नी मिलून आदर निया प्रदान मंत्री महोदैन चा मार्गदर्शना खाली नवा महारास्त घडवन्याचा निर्दार करूया दन्यवाद जैहिन जै महारास्तों खुब खुब आभार सी एम सर देवी और सलचनों दही सर पूर्व से डियन नगर मुंबई मेट्रो रे लाइन टू ए तथा अंधेरी पूर्व से दही सर पूर्व मुंबई मेट्रो लाइन साथ के दूसरे चरण का लोग कारपन करने हे तू रिमोट का बटन दबाकर इपटिकाओं का अनावरन करने की बिंती मैं मान्य प्रधानमंत्री जी से करती हूँ साथ ही इसके बारे में एक फिल्म चलाई जाएगी मैं आपका ध्यान स्क्रीन की तरफ पियाकरशित करूंगे मुंबई मुंबई वासियों को एक ऐसे यातायात प्रणानी को अनुभव करने का अवसर प्राप्त होगा जो हरित है स्वच्छ है और विश्विस्तरी होने के साथ साथ पून तहां मेक इन इंडिया है मुंबई की गती हर दिन बढ़ रही है हमारा लक्ष है कि मुंबई के सबसे भीड़वार इलाकों में इन दो नई मेट्रो लाइन से यात्रियों को काफी रहात मिलेगी ना ही आप घंटो अब ट्राफिक में फसेंगे बलकि गर्मी और प्रदुशन से भी आपको बहुत रहत मिलेगी यह हमारी मुंबई है फास्ट है मौडर्न है और स्मार्ट है आज माननी प्रदान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी अपने कर कमलों से मुंबई मेट्रो की लाइन सेवन और टू ए का अनावरण करेंगे यह मेट्रो मार्क के मुंबई के उत्तर को दक्षणी भाग से और मुंबई के पूर्व और पश्चमी भाग से जोडएंगी आज इस मेट्रो विस्तार का एक हिस्सा बनते हुए मुझे बहुत-बहुत खुशी हो रही है मेट्रो के लिए कुथोर परिश्रम करने वाले संपूरन टीम का मैं बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूँ चालक रहित सुविधा से लैस होने के साथ-साथ इस CBTC मेट्रो ट्रांस्पूर्ट सिस्टम में अनेको सुविधाय है शुन्य काबन एमिशन, वेल डिजाइन मेक्रो स्टेशन्स, स्वचलित फेयर कलेक्शन गेट्स, यातरियों की सुरक्षा हे तू, प्लैट्फॉर्म स्क्रीन डोर, दिव्यांग नागरिकों की सुविधा हे तू, डिब्बो में आरक्षित वीलचेर के लिए जगह, साथ ही साइकल के साथ यातरा करने के लिए सुनेशित साइकल स्टैंड, हर मेट्रो स्टेशन का निर्माण पर्यावरन के अनुकूल किया गया है, और अधिकतर स्टेशन प्लैटिनम रैंग से प्रमानित भी है, MMRDA, बहतर यातरा के लिए मुंबई वन एप, और NCMC कार्ड की सुव की शील बनाता है. भारत का नित्रत्व करने वाले प्रधान मंतरी, श्रियुत नरेंद्र मोदी की के दूर दर्शी नित्रत्व के कारण, पूरे देश की स्वास्थ्य सेवाओं में अभूत पूर्व विकास हुआ है. देश में एम्स अस्पतालों की संख्या 2014 के बाद 7 से बढ़कर अब 22 हो गई है. और मेडिकल कॉलेजों की संख्या 387 से बढ़कर 648 हो गई है. प्रधान मंतरी जन आरोग ये योजना, जन आउशदी केंदर जैसी पहल हर नागरिक की स्वास्थ्य देखभाल की आवशक्ताओं को पूरा कर रही है. और डबल इंजिन सरकार की तेज रफ़तार के साथ ये सभी योजनाएं महाराश्टर के लोगों के लिए बड़े पैमाने पर लावकारी साबित हो रही है. राश्टर की सेवा के लिए अथक परिश्रम करने वाले प्रधान मंतरी स्री नरेंदर मोदी जी के काम करने के तरिके को महाराश्टर के माननिय मुख्य मंतरी स्री एकनाथ शिंदे जी और माननिय उपमुख्य मंतरी स्री देवेंदर भड़नवीज जी ने भी अपनाया है. मुंबई शहर एवं उपनगरों की बढ़ती जन संख्या को ध्यान में रखते हुए मुंबई उपनगरों में आरोट्य सुविधाओं को सिद्रिड बनाना आवश्चक है इसी को ध्यान में रखते हुए माननिय मुख्य मंत्री जी की परिकल्पनाव के अनुसार 17 नवंबर 2022 को हिंदु रुदय समराड बाला साहिब ठाकरे आपला दवाखानों का लोकारपन हुआ और आज माननिय प्रधानमंत्री जी के करकमलों से कुल 20 नए हिंदु रुदय समराड बाला साहिब ठाकरे आपला दवाखानों का लोकारपन होने जा रहा है साथ ही उकनगरों में ब्रहत पुपई महानगर पाली का द्वारा वर्तमान अस्पतालों के सुधार हेतूर विभिन्न परियोजनाय कारियान में दी जा रही है जिसमें मुख्य है भांडुक मल्टी स्पेशालिटी अस्पताल जहां तीन सो साथ बेड़ वाला अस्पताल आतार लेगा जो खरीबन दस से बारा लाख नागरीकों को आरोग के सेवाएं प्रदान करेगा गोरे गाउं के सिंधार्त हॉस्पिटल का भी होगा पुनर्विकास जिसमें कुल 306 बेड़ की सुविधा होगो यह अस्पताल आठ से 10 लाख नागरीकों को आरोग के सुविधाएं प्रदान करेगा अस्पतालों के साथ साथ प्रसुती ग्रुहों के पुनह निर्मान का भी सरकार का लक्ष है जिसमें मुख्य है ओशिवारा मैटरिटी होस्पिटल जिसमें 11 मंजिला भवन का निर्मान होगा जिसका लाख तीन लाख से अधिक जन संख्या को मिलेगा मुंबई तथा महराष्ट्र के लिए ये गर्व की बात है कि आज इन दो अस्पतार तथा प्रसुती ग्रिह का भूमी पूजन माननिय प्रधान मंतरी श्रियुत नरेंद्र मोदी के करकमलों से किया जा रहा और अब 2464 MLD क्षमता की साथ वेस्ट वाटर ट्रीट्मेंट फसिलिटीज का भूमी पूजन करने हे तू रिमोट का बटन दबाकर इपटिका का अनावरन करने की बिंती मैं माननिय प्रधान मंतरी जी से करती हूँ साथ ही इसके बारे में एक फिल्म चलेगी देश के माननिय प्रधान मंतरी श्रीट नरेंदर मोदी जी की कार्यश है स्वच्छता एवं जन आरवगी के प्रती उनके द्वारा साकार हुए विभिन्न प्रकलपों के वजह से विश्प के नक्षे में भारत का नाम गर्व से उभराया है हमारी कोई भी नदी या वाटर बाड़ी बाहरी कारकों से प्रदुश्प न हो इसके लिए में हर राज में वेस्ट मैनेजमेंट और सिवेस्ट ट्रिट्मेंट का नेट्वर्क बनाना हो इसी संकल्प से प्रिरना लेकर मुंबई में साथ जगाहों पर माननिय मुख्यमंतरी श्री एकनात शिंदे और माननिय उपमुख्यमंतरी श्री देवेंदर भड़नवीस के नेतरत्व में ब्रिहन मुंबई महानगरपाली का द्वारा 17,182 करोड रुपे की लागक से साथ स्टीपी की महत्वा कांशी परियोजना साकार होने जा रही है जो कई सालों से रुकी हुई थी मुंबई शहर सिर्फ महराहटर की राजधानी ही नहीं बलकि देश की भी आर्थिक राजधानी है मुंबई की डेड़ करोड की वर्तमान जनसंख्या प्रती दिन बढ़ती जा रही है जिसके कारण मुंबई में प्रती दिन लाखों लिटर सीवेज को तपन्न होता है वर्तमान में इस सीवेज को पुरानी प्रक्रिया के मुताबिक खाड़ी या समुदर में छोड़ दिया जाता है वर्तमान सीवेज यंत्रों को कारियानवित रखते हुए यहाँ पर अत्यादुनिक सीवेज प्लान्ट की स्थापना करना स्वयम एक चिनोती पुरुन कारिया है भावी जन संख्या को ध्यान में रखते हुए आकार ले रही परियोधना है SBR, MBR और CSBR जैसी आदुनिक तक्निकों पर आधारित है जो सारे प्रमान पूरे करती है मुंबई सीवेज परियोधना के तहट आकार ले रहे इन साथ प्लान्ट की कुलक शमता प्रति दिन 2464 मिलियन लीटर है इन प्लान्ट के द्वारा शहर के दूशिक जल को दीन चरणों में सुद्ध किया जाएगा और 50% पानी को तीसरे चरण में प्रक्रिया कर उसे पीने के अलावा अन्य उद्देशों के लिए इस्तमाल किया जाएगा इस प्रक्रिया में उत्पादित बायो गैस से उर्जा उपन्न होगे ये सभी महत्वात आंक्शी परियोजनाएं परिया वरन का संतुलन बनाए रखने में और मुंबई के समुद्र ततों को साफ रखने में मदद करेगी वैकल्पिक रूप से ये नागरिकों के जल जीवन और स्वास्थ में सुधार करने में मदद करेगा और अब 6,89 करोड रुपे मूली की सडकों का कॉंक्रिटिकरन का भूमी पुजन करने हे तू रिमोट का बटन दबा कर ये पटिका का अनावरन करने की बिंदी मैं मान्य प्रधान मंत्री जी से करती हूँ इसके साथ ही इसके बारे में एक फिल्म चलाई जाएगे भारत की आर्थि व्यवस्था को रफ्तार देता है आर्थिक राजधानी मुंबई शहर इस मुंबई की रफ्तार उसकी सडके हैं देश की सडक निर्मान में नया इतिहास प्रधान मंत्री श्री नरेंडर मोधी जी की नित्रित्व मेर अचा गया है आज पहली पार देश में ऐसी सरकार है जिसने इंफ्रास्ट्रक्चर को एक मानिविय स्वरूप दिया इंफ्रास्ट्रक्चर का एक ऐसा हुमन टच जो आज हर किसी के जीवन को सपर्श कर रहा है ऐसे दूरदर्शी माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के करकमलों से आज मंबई में 6,89 करोड रुपए की लागत से 397 किलो मीटर लंबाई की सडकों का कॉंक्रीटी करण का काम शुरू होने जा रहा है मंबई में 2,050 किलो मीटर लंबी सडकें हैं जिन में से 990 किलो मीटर लंबी सडकों का कॉंक्रीटी करण अब तक हुआ है और 265 किलो मीटर लंबी सडकों का कॉंक्रीटी करण काम चल रहा है लेकिन बची हुई 850 किलोमेटर सडकें बारी यातायात हर साल मुसलाधर बारिश से होने वाले जल भराव और उससे बनने वाले गड़ों की समस्या से जूचती है और यातायात में अवरोध पैदा होता है विशे की गंभीरता को समझते हुए बाहराश्ट्र के बाननिय मुख्य मंत्री श्री एकनात शिंदे जी और बाननिय उप मुख मंत्री श्री देवेंद्र फढ़नविस जी की सरकार ने ठोस कदम उठाए हैं मुंबई में सडक कॉंक्रीटी करण को अब रफतार दी गई है BMC द्वारा पहली बार इतनी बड़ी संख्या बे सडक कॉंक्रीटी करण का काम होने जा रहा है जिससे सडके अच्छी बने और हमेशा गण्डों से मुक्त रहें बची हुई 450 किलोबीटर सडकों का कॉंक्रीटी करण भी आने वाले समय में जल से जल करने के दिर देश महराश्टर की गतिशील सरकार ने दिये हैं कॉंक्रीट की नई सडकें रफतार के साथ सुरक्षित भी प्रदान करेंगी उच्च तम गुणवत्ता से बनी पूर्व निर्मित नालियां मजबूती प्रदान करेंगी तथा यूटिलेटी डक्स के कारण बार-बार खुदाई की जरूरत नहीं रहेगी जिससे सडकों को लंबी आयू मिलेगी ट्राफिक को गती मिलने से कारबन उच्च सर्जन कम होगा गाड़ी की माइलेज और पैसों की बचट बढ़ेगी हर 400 मीटर की दूरी पर बरसाती पाली संजोने वाले सोक पीट बनेंगे पार दर्शिता से की गई बिडिंग, सर्भश्रेष्ट कमपनिया, कुशल श्रमशक्ती, उच्च गुनवत्ता वाली मशीनरी इन सब का मेल होकर मुंबई की सडकों का कॉंक्रीटी करन नया इतिहास रचने जा रहा है और अब चत्रपती शिवाजी महराज टर्मिनस रेलवी स्टेशन के पुनर्विकास का शीला न्यास करने हे तू रिमोट का बटन दबा कर इपटिका का अनावरन करने की बिंदी मैं मान्ये प्रधार मंत्री जी से करती हूँ साथ ही इसके बारे में एक फिल्म चलेगे शत्रपती शिवाजी महराज टर्मिनस है पूरे विश्व की एक अध्भुत एतिहासिक धरोहर क्योंकि ये है दुनिया का एक मात्र रेलवे स्टेशन जिसे अपने अनोखे आर्किटेक्चर के कारण युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का गौरव प्राप्त है 16 अपरेल 1853 को देश की पहली ट्रेन यहीं से अपनी यात्रा पर निकली थी इस स्टेशन से प्रति दिन लाखों यात्री अपने सफर पर निकलते हैं 1200 से जादा लोकल ट्रेनों और लंबी दूरी की लगभग 100 ट्रेनों का इस टर्मिनल से आगमन और प्रस्थान होता है मौजूदा क्षमता पर लगातार बढ़ते दबाव और भविश्य की जरूरतों को देखते हुए ये आवश्यक था कि पैसेंजर लोड विवस्थित हो ड्रेल ट्राफिक सुगम हो और समय के अनुरूप बेहतर कनेक्टिविटी और आधुनिक सुविधाओं से ये स्टेशन लैस हो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के विजन के साथ लगातार आधुनिक होते रेलवे के डीवर सफर में जुड़ रहा है एक नया अध्याए दुदान मंत्री जी के द्वारा ही हो रहा है छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनस रेलवे स्टेशन के उनर विकास प्रोजेक्ट का शिला न्यांस देश मेप कनेक्टिविटी इंफ्रास्टेक्टर के विकास के लिए एप्रोज मेप बहुत बड़ा बडलाव आया है रेल, मेट्रो और बसों की सुमिजा एक दुसरे से जोड़ी जा रही है अब कनेक्टिविटी का एक संपोन सिस्टिम तयार किया जा रहा है यानि याता यात के अलग-अलग माज्यम एक दूसरे से भी कनेक्ट हो इस सुनिशित किया जा रहा अथारा सो करोड रुपे से अधिक की लागत से छत्रपती शिवाजी महराज तर्मिनस को आधुनिक स्वरूप दिया जाएगा इस स्टेशन का हेरिटेज रेस्टोरेशन किया जाएगा यानि विरासत भी और विकास भी स्टेशन में मौझूदा साउथ हेरिटेज क्षेत्र को दीकंजेस्ट करने के लिए दो नए, एक लोकल और एक लॉंग डिस्टन्स के लिए यात्री सुविधा क्षेत्र बनेंगे, जिससे यात्रियों और ट्रेनों दोनों की आवाजाही हो सकेगी और बेहतर Multiple Entry Exit, परियाप्त पार्किंग एरिया जैसी सुविधाएं यात्रियों को बेहतर अनुभव देंगी साथ ही Terminus का Metro Line के साथ भी एकी करण होगा, ताकि Connectivity का Integration हो और लोगों को आवाजाही में सहजता दिव्यांग जनों की सुगम्यता सुनिश्चित करने के लिए विशेश विवस्था होगी Terminus में यात्रियों के लिए Double Level Concourse Area का भी निर्माण होगा जहां Retail Shop, Restaurant और Waiting Area जैसी सभी आधुनिक सुविधाएं होगी नए भारत के आधुनिक रेलवे की दिशा में ये Redevelopment Project है एक एहम कदम जिससे अमरित काल में एतिहासिक शत्रपती शिवाजी महराज Terminus बनेगा अत्याधुनिक, भव्य हैं और World Class और अब प्रधान मंत्री पथविक्रेता आत्म निर्भर निधी अर्थात पी-एम स्वनिधी के अंतरगत एक लाग से अधिक लाभारतियों को Direct Benefit Transfer प्रक्रिया का आरम, रिमोट का बटन दबा कर करने की बिंती मैं मान्य प्रधान मंत्री जी से करती हूँ इसके साथ ही इसके बारे में एक फिल्म चलाई जाएगे मुंबई, ऐसा शहर जहां महनत करने वाले हर इनसान को जिन्दगी सभारने का मौका जरूर मिलता है इन में सबसे बड़ी संख्या में होते हैं रेडी पट्री वाले यानि कीप स्ट्रीट वेंडर्स रास्तों पर ठेले लगाकर सामान, सबजी बेचकर ये अपना गुजारा करते हैं लेकिन साल 2020 में सारी दुनिया में कोविड-19 कोरोना की महामारी भैल गई और इसका सीधा असर इन फेरी वाले भाईयों पर भी पड़ा महामारी के दौरान हजारों लोग अपना रोजगार गवा बैठे ऐसे में फेरी वालों का गुजारा होना मुश्किल बन गया तब ऐसे लोगों की सहायता के लिए माननीय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जून 2020 में पी-म स्वनिधी योजना की घोशना की इस योजना को ऐसे ही इतना सरल बना गया है कि सामाने से सामाने व्यक्ति भी इससे जूर सके पी-म स्वनिधी योजना की तहत पहली बार बिना गैरंटी 10,000 रुपे तक का कर्ज दिया जाता है और अगर समय पर ये कर्ज चुका दिया गया तो अगली बार 20,000 और उसके बाद 50,000 तक का कर्ज मिल सकता है देश के अगरगण्य बैंकों के सहकारिय से ये कर्ज दिया जाता है इस योजना को महराश्ट में BMC यानी ब्रहन मुंबई महानगर पालिका में भी शुरू किया गया था शुरुवाती कुछ वजह से ये योजना धीमी थी लेकिन समस्याओं का समाधान ब्रहन मुंबई महानगर पालिका ने महराश्टर के मुख्य मंत्री श्री एकनाच शिंदे जी और उपमुख्य मंत्री श्री देवेंद्र फदन्विज जी के मार्थ दर्शन में ढूंड लिया केंदर सरकार, महराष्ट सरकार और प्रहन मुंबई महानगर पालिका के इस योजना को सहज करने के लिए कदम उठाए गए दो अलग फॉर्म्स की जगह सिर्फ एक फॉर्म बनाया गया जो भरना असान था इस आसान प्रक्रिया के कारण मात्र एक महा के भीतर पचास हजार से ज्यादा आवेदन प्राप्त हुए सिर्फ दो महीने के अवधी में मुंबई में 2310 सेमिनार किये गए जिसके परिणाम वश जरूरत मन लोगों के लाखों आवेदन प्राप्त हुए आज के इस शुब अवसर पर भारत के माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के करकमलों से इस योजना की कुल 100 करोड की राशी में से शुरुवाती एक लाख पात्र लोगों के खाते में स्वनिदी प्रधान की जा रही है जतलाते हुए गर्व महसूस होता है कि अपसे केवल आधे घंटे के अंदर अंदर इन सारे लाभारतियों के बैंक खाते में धनराशी जमा हो जाएगी देवी और सज्जनू राश्ट की उन्नती के लिए दिन रात एक करने वाले देश की चवी आंतराश्टियस तर पर उजागर करने वाले विकास पुरुष भारत के प्रधान मंत्री मानिय श्री नरेंद्र मोधी जी से मैं आगरे करती हूँ कि आज के इस अत्यंत आनन के तथा महत्वपूर्ण अवसर पर अपनी ओजस्वी वानी तथा बहुमोल विचारों से हमें उपकृत करें बारत माता की भारत माता की मुंबई तील माजा सर्वबंदु आणि भंगिनिना माजा नवश्कार महाराष्टर के राजपाल स्रिमान भगसी कोश्यारी जी मुख्यमंत्री स्रिमान एकनाच छिन्दे जी उपमुख्यमंत्री स्रिमान देवेंदर फड़नविश जी केंद्रिय मंदल के मेरे सहयोगी काण विदान सबा स्पीकर स्री राहूल नर्वेकर जी महाराष्टर सरकार के सभी अन्यमंत्रिगण सांसद और विधायगण और विशाल संग्हाबे पदारे आये हुए मेरे पैरे भाई और बहनों आज मुंबई के विकास से जुड़े 40,000 करोर रुपिये के प्रोजेक्स का लोकारपन और सिलानियास यहां हुआ है मुंबई के लिए बेहत जरूरी मैट्रो हो चत्रपती सिवाजी टर्मिनस के आधनी करन का काम हो सडकों में सुधार का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हो और बार साथ ठाकरी जी के नाम से आपना दवा खाने की शुरुवात हो ये मुंबई शहर को बहतर बनाने में बड़ी भूमी का निभाने वाले हैं थोड़ी दिर पहले मुंबई के स्ट्रीट वेंडर्स को भी पी-म स्वनीदी योजना के तहत बैंक खातों में पैसा पहुँचा है ऐसे सभी लाबार्थियों को और हर मुंबई करको मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ बाई और बेहनों आज आदी के बाद पहली बार आज भारत बड़े सपने देखने और उन सपनों को पूरा करने का साहस कर रहा है वरना हमारी यहां तो पिछली सदी का एक लंबा कालकन सिर्फ और सिर्फ गरीबी की चर्चा करना दुनिया से मदद मांगना जैसे तैसे गुजरा करने में ही बीत गया ये भी आज़ाद भारत के इतिहाद में पहली बार हो रहा है जब दुनिया को भी भारत के बड़े बड़े संकल्पों पर भरोसा है इसलिए आज़ादी के अमरित काल में विक्सीद भारत के निर्मान की जितनी उत्सुकता भारतियों को है उतना ही आशावाद दुनिया में भी दिख रहा है और अभी सिंदे जी दावोस का अपना अनुभव वरनन कर रहे थे ये सब जगा पर ये ही अनुभव आ रहा है भारत को लेकर दुनिया में इतनी पोजिटिविटी इसलिए है क्योंकि आज सब को लगता है कि भारत अपने सामर्थ का बहुती उत्तम तरीके से सदुप्योग कर रहा है आज हर किसी को लग रहा है कि भारत वो कर रहा है जो तेज विकास के लिए सम्रुद्ध के लिए बहुत आवशक है आज भारत अभूत पुर्वा आत्मविश्वास से भरा हुआ है छत्रपति सिवाजी महराज की प्रिनना से स्वराज और सुराज की भावना आज के हिंदुस्तान में डबल इंजिन सरकार में प्रभी प्रबल रूप से प्रगट होती है भाई और बेहनों हमने वो समय देखा है जब गरीब के कल्यान के पैसे गोटालों की भेट चड़ जाते थे टैक्स पेर से मिले टैक्स को लेकर संवेदन सिल्टा का नामो निशान नहीं था इसका नुक्षान करोडों करोडों देश वासियों को उठाना पड़ा बीते आठ वर्षों में हमने इस एप्रोच को बड़ला है आज भारत फुचरिस्टिक सोच और मोडरन एप्रोच के साथ अपने फीजिकल और सोशल इंफ्रा सक्टर पर खर्च कर रहा है आज देश में एक तरफ घर, टॉयलेट, बिजली, पानी, कोकिंग गैस, मुप्त इलाज, मेडिकल कॉलेज, इम्स, आई आई टी, आई एम जैसी सुविधाओं का तेज गती से निर्मान हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ आधुनिक कनेक्टिविटी पर भी उतना ही जोड है, जिस प्रकार के आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर की कभी कलपना होती थी आज वैसा इंफ्रास्रेक्टर देश में बन रहा है यानि देश में आज की जरुरत और भविश्य में सम्रुद्धी की संभावनाओं दोनों पर एक साथ काम चल रहा है दुनिया की बड़ी बड़ी अर्थे ववस्ताएं आज बेहाल है लेकिन ऐसे मुश्किल समय में भी भारत असी करोड से अधिक देश वास्यों को मुप्त राशन दे करके कभी भी उनके घर का चूला बुजने नहीं देता है ऐसे माहूल में भी भारत इंफ्रास्ट्रक्टर के निर्मान पर अभूत्पुर्वन निवेश कर रहा है यह आज के भारत की प्रतिवद्द्दता को दिखाता है विक्सीद भारत के हमारे संकल्प का प्रतिवीम्ब है भारी और बैनो विक्सीद भारत के निर्मान में हमारे शहरों की भूमी का सबसे एहम है इसमें भी अगर हम माहराश्टर की बात करें तो आने वाले पचीस वर्सों में राज्य के अनेक शहर भारत की ग्रोथ को गती देने वाले हैं इसलिए मुंबई को बविश्य के लिए भी तैयार करना ये डबल इंजिन सरकार की प्राफिक्ता है हमारी ये प्रतिबद्धा मुंबई में मेट्रो नेट्वर्क के विस्तार में भी दिखती है 2014 तक मुंबई में सिर्फ 10-11 किलोमिटर तक मेट्रो चलती थी जैसे ही आपने डबल इंजिन सरकार बनाई बैसे ही इसका तेजी से विस्तार हुआ है कुछ समय के लिए काम धीमा जरूर हुआ लेकिन सिंदे जी और देवेंद्र जी की जोड़ी के आते ही अब फिर तेजी से काम होने लगा है मुंबई में 300 किलोमेटर के नेट्रो वर की तरफ हम तेज गती से आगे बढ़ रहे हैं साथियों आज देश भर में रेलवे को आधुन्क बनाने के लिए मिशन मोड पर काम चल रहा है मुंबई लोकल और महराष्टर के रेल कनेक्टिविटी को भी इससे फायदा हो रहा है डबल इंजिन सरकार सामान्य मानवी को भी वही आधुनिक सुमिदा वही साप सफाई उसी तेज रप्तार का अनुभव देना चाहती हैं जो कभी साधन संपन लोगों को ही मिलती थी इसलिए आज रेल्वे स्टेशनों को भी एरपोर्ट की तरह ही विक्सित किया जा रहा है अब देश के सबसे पुराने रेल्वे स्टेशनों में से एक छत्रपती सिवाई जी महाराच टर्मिनस का भी काया कल्प होने जा रहा है हमारी ये धरोहरब 21 सदी के भारत की शान के रुपे भी विक्सित होने जा रहा है यहां लोकल और लंबी दुरी की ट्रेनों के लिए अलग-अलग सुविदाएं बनेगी लक्ष यही है कि सामान्य यात्रियों को बैतर सुविदा मिले काम के लिए आना जाना आसान हो यह स्टेशन सिर्फ रेलवे की सुविदाओं तक सिमित नहीं रहेगा बलकि यह मल्टी मोडल कनेक्टिविटी का भी हब होगा यानि बस हो, मेट्रो हो, टैक्सी हो, आटो हो याता यात के हर सादन यहां एक ही छट के नीचे कनेक्टेड होंगे इससे यात्रियों को एक सिम्बलेस कनेक्टिविटी मिलेगी यही मल्टी मोडल कनेक्टिविटी है जिसे हम देश के हर शहर में विक्सित करने जा रहे हैं साथियों, आधुनिक होती मुंबई लोकल, मेट्रो का व्यापक नेटवर्क, दूसरे सहरों से वंदे भारत और बुलेट ट्रेन से तेज आधुनिक कनेक्टिविटी आने वाले कुछ वर्षों में मुंबई का काया कल्प होने जा रहा है गरीब मद्दूर से लेकर कर्मचारी, दुकानदार और बड़े-बड़े बिजने संभालने वाले सब के लिए यहां रहना सुविदा जनक होगा यहां तक की आस-पास के जीलों से भी मुंबई आना जाना भी सुलब होने वाला है कोस्टल रोड हो, इंदू मिल्स मारक हो, नवी मुंबई का एरपोर्ट हो, ट्रांस हार्बर लिंक हो ऐसे अनेग प्रजेक्स मुंबई को नई ताकत दे रहे हैं धारा भी फुनर विकास, पुरानी चाल का विकास, सब कुछ अब ट्रेक पर आ रहा है मुंबई की सडकों को सुधारने के लिए भी आज बहुत बड़े स्तर पर जो काम शुरू हुआ है ये भी डबल इंजिन सरकार की प्रतिबदता को दिखाता है भाई और भेनों, आज हम देश के शहरों के कम्प्लीट ट्रांस्फॉर्मेशन पर काम कर रहे हैं प्रदूश्ण से लेकर स्वच्छता तक शहरों की हर समस्या का समादान ढूंडा जा रहा है इसलिए हम एलेक्ट्रिक मॉबिलिटी पर इतना बल दे रहे हैं इसके लिए इंस्प्रास्ट्रक्चर तयार कर रहे हैं बायो फ्यूल आधारी ट्रांस्पॉर्ट सिस्टिम हम तेजी से लाना चाहते हैं हाइड्रोजन फ्यूल से जुड़े ट्रांस्पर सिस्टिम के लिए भी देश में मिशन मोड पर काम चल रहा है यही नहीं हमारे शहरों में कुड़े की वेस्टी जो समस्या है उसे भी हम नई टेक्लालोजी से दूर करने के लिए एक के बाद एक कदम उठा रहे है वेस्ट व वेल्ट का बहुत बड़ा अभ्यान देश में चल रहा है नदियों में गंदा पानी ना मिले इसके लिए वोटर ट्रीट्मेंट प्लांट लगाए जा रहे हैं साथियों शहरों के विकास के लिए देश के पास सामर्थ की और राजनीति की च्छाशक्ति की किसी भी किस की कम भी नहीं है लेकिन हमें एक बात और समझनी होगी मुंबई जैसे शहर में प्रोजेक को तब तक तेजी से नहीं उतारा जा सकता जब तक स्थानिय निकाई की प्राथविकता भी तेज विकास की ना हो जब राजने में विकास के लिए समर्पित सरकार होती हैं जब शहरों में सुशाजन के लिए समर्पित सासन होता है तब ही ये काम तेजी से जमिन पर उतर पाते हैं इसलिए मुंबई के विकास में स्थानिय निकाई की भूमी का बहुत बड़ी है मुंबई के विकास के लिए बजेट की कोई कमी नहीं है बस मुंबई के हक का पैसा सही जगह पे लगना चाहिए अगर वो प्रस्टाचार में लगेगा पैसा बैंकों की तिजोर्वर्य में बंद पड़ा रहेगा विकास के काम को रोकने की प्रवृत्ती होगी तो फिर मुंबई का भविश्य उजवल कैसे होगा मुंबई के लोग यहां के सामान्य जन परेशानिया जेलते रहे यह शहर विकास के लिए तरस्ता रहे यह स्थिती 21 सदी के भारत में कभी भी इस विकार यह नहीं हो सकती है और सिवाजी महराज के महराश्टर में तो कभी नहीं हो सकती है मैं मुंबई के लोगों की हर परेशानी को समगते हुए बहुत बड़ी जिम्मेवारी के साथ इस बात को रख रहा हूँ भाजपा की सरकार हो NDA की सरकार हो कभी विकास के आगे राजनीति को नहीं आने देती है विकास हमारे लिए सबसे बड़ी प्रात्विकता है अपने राजनीतिक स्वार्थ की सिद्धी के लिए भाजपा और NDA की सरकारे कभी विकास के कारियों पर ब्रेक नहीं लगाती लेकिन हमने पहले के समय मुंबई में ऐसा होते बार बार देखा है पी-म स्वनिदी योजरादी इसका एक उधारन है हमारे शहरों में रेडी वाले, पट्री वाले, ठेले वाले ये काम करने वाले साथी जो शहर की अर्थे बवस्ता का अएम हिस्सा है उनके लिए हमने पहली बार योजना चलाई हमने इन छोटे व्यपारियों के लिए बैंकों से सस्ता और बिना गारंटे का रण निश्चित किया देश भन में लगबग 35 लाख रेहडी पट्री वालों को इसका लाब मिल चुका है इसके तहट मारास्ट बे भी पांच लाख साथियों को रण स्विकृत हो चुके हैं आज भी एक लाख से अधिक साथियों के बैंक खाते में शीदे पैसे जमा हो गए हैं ये काम बहुत पहले होना चाहिए था लेकिन बीच के कुछ समय में डबल इंजी की सरकार ना होने के कारण हर काम में अडंगे डाले गए रुकावटे प्यदा की गई जिसका नुक्षान इन सभी लाफार्थियों को उठाना पड़ा ऐसा फिर ना हो इसलिए जरूरी है कि दिल्ली से लेकर महराश्टर और मुंबई तक सबका प्रयास लगे बहतर तान मेरे वाली विवस्ता बने साथियों हमें याद रखना है कि स्वानिदी योजना सिर्फ लोन देवे की योजना भर नहीं है बलकि ये रेडी पट्री और ठेले वाले हमारे साथियों का आर्थित सामर्थ बढ़ाने का अभियान है ये स्वानिदी स्वाबिमान की जड़ी भुट्टी है मुझे बताया गया है कि स्वानिदी के लाभार्थियों को डिजिटल लेंदेन की टेनिंग के लिए मुपई में सवा तीन सो कैम्प लगाए गए जिसके चलते हमारे रेडी पट्री वाले हजारों साथी डिजिटल लेंदेन शुरू कर चुके है ये सुनकर अनेक लोग चौग जाएंगे कि इतने कम समय में देश भर में स्वा निदी योजना के लाभार्थियों ने करीब करीब पच्चास हजार करोड रुपिये का डिजिटल ट्रांजेक्शन किया है जिनको हम अनपड मानते हैं जिनको हबलग किशी भी भाषा में अपमानित करते रहते हैं उन मेरे छोटे छोटे साथियों ने जो आज मेरे सामने बैटे हैं ये रेडी पट्री वालों ने ओनलाइन मोबाइल से पच्चास हजार करोड रुपिये का काम किया है और उनका ये पराक्रम उनका परिवर्तन का ये मार्ग निराशा वादियों के लिए बहुत बड़ा जवाब है जो कहते थे कि रेडी ठेले पर डिजिटल परमेन कैसे होगी डिजिटल इंडिया की सफलता इस बात का उदारण है कि जब सबका प्रयास लगता है तो असंभव कुछ भी नहीं होता है सबका प्रयास की इसी भावना से हम मिलकर मुंबई को विकास की नई उचाई पर ले जाएंगे और मैं मेरे रेडी पट्री वाले भाईवास मैं कहना चाहता हूँ आप मेरे साथ चलिए आप दस कदम चलेंगे तो मैं ग्यारा कदम चलूँगा आपके लिए मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे रेडी पट्री वाले भाईवे है शाहोकार के पास पैसे ब्याद लेने के लिए जाते थे दिन पर व्यापार करने के लिए उसके एक हजार उपी के जरूरत है वो देने से पहले इस सोकात लेता था नौसो देता था और शाम को जाकर के अगर हजार वापिस नहीं लोटा है तो उसको दूसरे दिन पैसे नहीं मिलते थे और कभी अगर अपना माल नहीं भी का हजार उप्या नहीं दे पाया तो ब्याज बढ़ जाता था रात को बच्चे भूखे सोते थे इन सब मसीबतों से आपको बचाने के लिए स्वनी दी योजना है और साथियों जितना जादा आप डिजिटल उप्योग करोगे ठोक में लेने जाओगे उसको भी डिजिटल पेमेंट करो जहां पर बेटते हो वहां भी लोगों को कहो भी डिजिटल पेमेंट करो तो स्थिती ये आएगी कि आपको व्याज का एक नया पैसा नहीं लगेगा आप कल्प ना कर सकते हैं कि आपके कितने पैसे बचेंगे आपके बच्चों की सिख्षा के लिए आपके बच्चों के भविष के लिए कितना बड़ा काम होने वाला है इसलिए मैं कहता हूँ साथियो मैं आपके साथ खड़ा हूँ आप 10 गदम चले मैं 11 चलने के लिए तैयार हूँ वायदा करने आया हूँ आपके उजवर भविश के लिए मैं आज आपसे आँख में आँख मिला करके ये वादा करने मुंबई की दर्ति पे आया हूँ और मुझे बरुता है इसी विश्वास को ले करके जब मैं आज फिर एक बार आपके पास आया हूँ मैं सभी लाभार्चियों को सभी मुंबई करों को पुरे महरास्ट्र को और मुंबई तो देश के धरकन है पुरे देश वाचियों को भी मैं इस विकास कारियों के लिए बढ़ाई देता हूँ सिंदे जी और देवेंदर जी की जोड़ी आपके सपनों को साकार करेगी यह मेरा पुरा भी स्वास है बोल भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद आपका संबोधन सौगात के रूप में बरकरार हो रहेगा मैं दिल की गहराईों से आपका आभार ग्यापत करती हूँ धन्यवाद आपके पुरंदरा भ्यान नमाहा या वरती या वेला बन पाहतो है कारकरमाला कलाकार आने कूपस्ते त्राणा राहे